अस्सलाम अलेकुम आज की इस वीडियो में मैं आपको ये सिखाऊँगा कि अगर वर्णियर कैलिपर के अंदर error मुझूद हो तो फिर उस वर्णियर कैलिपर से हमने कैसे reading लेनी है तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हमें कैसे पता चलेगा कि वर्नियर कैलिपर के अंदर एरर मुझूद है या नहीं तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि एरर का हमें कैसे पता चलेगा ठीक है तो एरर का पता चलाने के लिए आपने क्या करना है कि इन दोनों जाज को completely close कर देना है ठीक है तो यहां पे मैंने इन दोनों जाज को completely close किया है completely close होने के बाद आपने देखना है कि main scale का 0 और vernier scale का 0 अगर तो आपस में कौंसाइड हो रहे हैं अगर तो main scale का 0 और vernier scale का 0 बिल्कुल उपर नीचे हैं तो इसका मतलब यह है कि हमारे vernier caliper में कोई error मुझूद नहीं है लेकिन अगर vernier का 0 और main का 0 अपस में कौंसाइड नहीं हो रहें तो इसका मतलब यह है कि हमारे इस vernier caliper में error मुझूद है अब आप जरह इस Virnir कैलिपर को गोर से देखें तो आप फॉरन से इसको देख के बतासकते हैं कि इस Virnir कैलिपर में Error है क्युक्र दोनों 0's आपस में कौनसाइड नहीं हो रहे ठीक है अब Error जो हैं वो दो तरह के होते हैं एक Error ऐसे आएगा कि जब ये वला zero main scale के zero से आगे चला जाए ठीक है तो इसको हम क्या कहेंगे positive error कहेंगे और इस case में वर्रियर कैलिपर जो reading महीर करेगा वो हमेशा actual reading से ज्यादा होगी ठीक है और दूसरा error ऐसे possible है कि ये वला जो zero है ये इस main scale के zero से left side पे आजे तो इस case में जो error होगा उसको हम negative error कहेंगे और इस case में वर्रियर कैलिपर जो भी reading महीर करेगा वो actual reading के मुकाबले में कम होगी ठीक है तो इस video में मैं आपको positive error के साथ reading लेना सिखाऊंगा negative error के साथ reading आपने खुद महीर करनी है अगर आपके पास ऐसा वर्रियर कैलिपर है जिसमें negative error है तो आपने उसकी reading खुद महीर करनी है ठीक है और ये video देखने के बाद आपको ये पता चलेगा कि error वर्रियर कैलिपर से आपने correct reading किस तरह महीर करनी है ठीक है तो इसमें जो error है अब वो हम महीर कर लेते हैं error कैसे आप महीर करेंगे आपने ये वली length जो है calculate करनी है मतलब कि ये वला zero और ये वला zero इन दोनो लाइनों के दिरमया जो difference हा रहा है ये error है और ये length आपने calculate करनी है ये length calculate करने का क्या तरीका है कि आपने ये देखना है कि वर्नियर स्केल की कौन सी डिवीजन में स्केल की डिवीजन के साथ कौन साइड हो रही है ठीक है तो आप ज़रा केरफुली देखें ये वली देखें ये वली जो वर्नियर स्केल की रीडिंग है ये main scale की इस reading के साथ perfectly coincide हो रही है अब आपने ये गिनना है कि ये कितनी division है ठीक है तो गिनने देखें 1, 2, 3, 4, 5 तो ये vernier scale की जो fifth division है वो main scale की line के साथ coincide हो रही है ठीक है तो अब आपने क्या करना है कि 5 को multiply कर देना है इसके least count के साथ और इस vernier का जो least count है वो देखें यहां बे लिखा हुआ है और वो least count कितने है 0.05 mm तो फिर हमारा जो error है उसकी reading कितनी आजेगी हम five को multiply करेंगे इसके least count के साथ और इसका least count कितने है 0.05 mm ठीक है तो जब आप इन दोनों को multiply करेंगे तो हमारे पास कितना जवाब आ जाएगा 0.25 mm ठीक है हमारे जो इस vernier scale में जो error है वो कितना है 0.25 mm है ठीक है अब इस error के साथ हमने reading को measure करना है तो चलें अब हम इस error vernier caliper से reading measure कर लेते हैं ठीक है तो suppose करें आपने जिस चीज की reading measure करनी थी उसके लिए suppose कर लेते हैं कि ये vernier caliper जो है वो यहां तक open है ठीक है हम suppose कर लेते हैं कि vernier caliper जो है वो यहां तक open है मैंने आपको बताया था कि vernier caliper की reading कैसे मज़िर करेंगे इसमें 2 scale है एक main scale और एक vernier scale main scale की reading अलादा आएगी और vernier scale की reading अलादा आएगी तो zero से vernier scale का जो zero है इससे पहले जो भी division होगी वो ही हमारी main scale की reading होगी अब आप जड़ा देखें कि यह वली division है और यह कितनी है यह 10 है 11, 12, 13, 14 और 15 ठीक तो main scale की reading कितनी आगई 15 mm तो फिर हम यहाँ पे लिख लेते हैं main scale की reading कितनी आगई 15 mm ठीक अब आपने vernier scale की reading को मज़िर करना है तो vernier scale की reading को कैसे मज़िर करेंगे हम देखेंगे कि कौन सी line जो है तो main scale की division के साथ coincide कर रही है तो आप कौन सी line coincide कर रही है तो यह देखें मेरे ख्याल में यह जो यहीज़鬼 division है यह main scale की division के साथ perfectly coincide कर रही है ठीक अब आप यहां से गिनना शुरू कर दें कि ये कौन सी डिवियन है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला तो ये 16th डिवियन थी जो मेन स्केल की डिवियन के साथ कौन साइट कर रही है तो फिर वर्नियर स्केल की डिवियन के साथ कर रही होगी उसको आपने लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाय कर देना है तो क्या आजएगा फिर 16 मल्टीप्लाय बैए, लीस्ट काउंट कितना है, 0.05 mm तो ये फिर हमारे पास जो है, वो कितना आजएगा, 0.8 mm ठीक है, तो ये जो है, वो वर्नियर स्केल की रीडिंग आ गई है और तो फिर टोटल रीडिंग जो होगी, वो क्या होगी, में स्केल की रीडिंग और वर्नियर स्केल की रीडिंग को हम एड़ कर देंगे तो वो हमारे पास total reading आजएगी और वो कितनी आजएगी आपके पास यह देखें 15 mm प्लस 0.8 mm यह हमारे पास आजएगी 15.8 mm ठीक है तो यह हमारे पास जो है वो total reading आ गई है तो अब हमने क्या करना है कि जो हमारे vernier caliber में error मौझूद था उसको हमने adjust करना है और हमने शुरू में यह देखा था कि जो हमारा 0 था vernier scale का वो main scale के 0 से आगे था ठीक है मतलब कि यह situation थी जो हमारा vernier scale का 0 था वो main scale के 0 से आगे था इसका मतलब यह है कि जो भी rating vernier caliber ने पड़ी है वो actually ज्यादा है तो इसका मतलब यह होगा कि फिर जो total rating हमने find किया यह वली इस में से हम 0 error को क्या कर देंगे minus कर देंगे correct rating लेने के लिए ठीक है तो अब यह देखें कि हमारी जो total rating थी वो 15.8 थी 15.8 में से हमने 0.25 mm को minus कर देना है क्योंकि हमारा जो error था वो positive error था ज्यादा rating पाड़ रहा था ठीक है तो इसलिए फिर इस rating में से error को minus कर देंगे तो जब हम इन दोनों ratings को minus करेंगे तो हमार पास क्या आ जाएगा 15.55 mm ठीक है तो जो हमारी total rating है वो कितनी है 15.55 mm ठीक है तो मैंने आपको यह बता दिया किस तरह आपने अगर वर्नियर कैलिपर में error हो तो उससे आपने reading को मैयर करना है तो चलें अब एक आप लोगों के लिए assignment है वो आपने खुद करनी है कि अब suppose करे कि जो वर्नियर कैलिपर है suppose कर लेते हैं कि हाँ ठीक है यह यह position है वर्नियर कैलिपर की ठीक है तो इसमें आपने यह बताना है कि error कौन सा है positive है या negative है और इस error को हम total rating में minus करेंगे या plus करेंगे और उसके बाद आपने यह बताना है कि यह error कितना है ठीक है मतलब कि इस error की कितनी value है कितने mm error मुझूद है ठीक है तो आज की वीडियो में बस इतन ही था उमीद है कि मेरी वीडियो आपको पसंद ही होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद ही तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए और मेरी वीडियो को share भी कीजिए अलाःफेश